स्वयं ब्रह्माजी ने बताए हैं भाग्यशाली पुरुषों के ये चार लक्षण। दोस्तों, हमारे हिंदू धर्म ग्रंथों में जिस तरह स्त्री को घर की लक्ष्मी कहा जाता है, उसी प्रकार से पुरुष भी घर के पालनहार श्री हरि विष्णु के समान ही होते हैं। ऐसे में माता लक्ष्मी भी श्री हरि विष्णु के बिना पूर्ण नहीं मानी जाती। अगर नारी को एक तरह से अन्नपूर्णा कहा जाता है तो पुरुष उस अन्न के प्राप्ति का स्रोत है। अगर नारी घर का संसार बसाती है तो पुरुष उस घर संसार का भरण पोषण करता है। ऐसे में सामुद्रिक शास्त्र में न केवल भाग्यशाली स्त्री के बल्कि भाग्यशाली पुरुषों के भी कुछ महत्वपूर्ण लक्षणों के बारे में बताया गया है, जिससे हम ये जान सकते हैं कि वे कौन से ऐसे पुरुष होते हैं जिनका भाग्य सदैव उज्जवल रहता है और वे जीवन में हमेशा सफलता प्राप्त करते हैं। यहां तक कि भविष्य पुराण में भी स्वयं ब्रह्मा जी ने इनका उल्लेख करते हुए कहा है कि पुरुषों के शरीर की बनावट से और उनके आचरण से ये पता लगाया जा सकता है कि उनका भाग्य कितना साथ देगा। तो आइए आज के इस वीडियो में हम जान लेते हैं पुरुषों के ऐसे लक्षणों के बारे में जिनसे ये पता चलता है कि वे भाग्यशाली हैं भी या नहीं। भाग्यशाली पुरुषों के बारे में पहला लक्षण है चौड़ा माथा। दोस्तों, सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार अगर किसी पुरुष का माथा चौड़ा हो, यानी कि उसके हाथ की चारों उंगलियां उसके माथे पर आसानी से समा सके, तो ऐसे व्यक्ति का भाग्य बहुत ज्यादा प्रबल माना जाता है। ऐसे व्यक्ति का भाग्य सदैव उसका साथ देता है और नए कार्य में भी उन्हें जल्दी सफलता मिलती है। किंतु माथा चौड़ा हो और उस पर किसी भी प्रकार की चोट का निशान है, जैसे जलने का निशान, गिरने से चोट का निशान पड़ता है, तो पुरुषों को सफलता प्राप्त करने में बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, लेकिन आखिर में उन्हें सफलता मिल ही जाती है। दूसरा लक्षण है छाती पर बहुत अधिक बाल होना। दोस्तों, जिन पुरुषों की छाती पर काफी ज्यादा बाल होते हैं उन्हें जीवन में खूब सुख, संपत्ति और धन की प्राप्ति होती है। ऐसे लोग स्वभाव से काफी संतुष्ट होने के साथ-साथ भरोसेमंद भी होते हैं। लेकिन जिन पुरुषों को बहुत अधिक पसीना आता है या शरीर से बहुत अधिक बदबू आती है, तो ऐसे पुरुष जीवन में बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उनका मंगल ग्रह पीड़ित रहता है। ऐसे व्यक्ति की परिस्थिति सदा उसके प्रतिकूल रहती है। ऐसे में हमारे शास्त्रों में कहा गया है कि व्यक्ति को हमेशा साफ और स्वच्छ रहना चाहिए, जिससे आपका शुक्र ग्रह आपसे हमेशा प्रसन्न रहे। इसके लिए रोज आपको नहाने के पानी में चंदन अवश्य मिलाना चाहिए।
भाग्यशाली पुरुष का तीसरा लक्षण है आवाज में स्पष्टता। जी हां दोस्तों, जिन पुरुषों की आवाज तेज और स्पष्ट समझ में आ जाए तो ऐसे व्यक्ति का सूर्य काफी मजबूत होता है। वे नौकरी, व्यापार, धन और ऐश्वर्य को जल्दी प्राप्त करते हैं। वे किसी भी क्षेत्र में अपने दम पर सफलता प्राप्त कर सकते हैं। और इनके मुकाबले जो पुरुष ज्यादा धीरे बोलते हैं, जिनकी आवाज पतली है या उनकी बातें आसानी से समझ में नहीं आती है या उनकी बात को सुनने में दिक्कत होती है, तो ऐसे पुरुष जीवन में पीछे रह जाते हैं और उन्हें सफलता प्राप्त करने में काफी समय लगता है। चौथा लक्षण, आंखें काली, बड़ी और चमकदार हो। वैसे देखा जाए तो हमारी आंखें हमारे व्यक्तित्व का दर्पण होती हैं, इसलिए कहा जाता है कि आप आंखों से इंसान के मन तक झांक सकते हैं। अगर किसी पुरुष की आंखें बड़ी, काली और सुंदर हो, अंदर दबी हुई ना हो और आंखों के नीचे किसी भी प्रकार के काले धब्बे ना हो, तो ऐसे पुरुषों पर स्वयं हरि विष्णु की कृपा होती है। उनकी किस्मत हमेशा चमकती रहती है और इनका हर कार्य सफल होता है। इस तरह से अगर आपको जानना हो कि कोई व्यक्ति भाग्यशाली है या नहीं, तो आप उनके पैरों से भी ये जान सकते हैं। इसलिए पहले के जमाने में बड़े बुजुर्ग रिश्ता पक्का करने से पहले लड़का और लड़की दोनों के पैर ध्यान से देखते थे। इससे दो बातों का पता चलता है, अगर बाएं पैर की दूसरी उंगली अंगूठे से बड़ी है तो वह व्यक्ति बहुत ही भाग्यशाली, सहनशील और दयालु होता है। और दूसरा, उनका चलने का ढंग। यदि कोई व्यक्ति चलते समय चटक कर चलता है तो उनका व्यक्तित्व भरोसेमंद नहीं माना जाता। इससे आप जान सकते हैं कि किसी पुरुष का भाग्य और व्यक्तित्व कैसा होगा। इसके अलावा व्यक्ति के स्वभाव से उसके बारे में बहुत कुछ पता चलता है। जो पुरुष किसी की भी प्रशंसा नहीं करते हैं और उनमें अहंकार भी नहीं होता है, तो ऐसे पुरुष से सूर्यदेव अत्यंत प्रसन्न रहते हैं। जो पुरुष स्त्रियों का सम्मान करते हैं उनके ऊपर सदैव शनिदेव की कृपा बनी रहती है। जिन पुरुषों की मुस्कान मनमोहक होती है उन पर मां लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। तो ऐसे कुछ लक्षण अगर किसी पुरुष में दिखाई देते हैं तो वे अवश्य ही भाग्यशाली माने गए हैं। अगर आपके अंदर भी ऐसे कुछ लक्षण हैं तो कमेंट में हमें अवश्य बताएं। ये जानकारी अगर आपको पसंद आई है तो इस जानकारी को शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।